नमस्ते ओम शांति, आप सब श्रोताओं को वेलकम बैक. आपका स्वागत है फिर से आपके ही channel seek the soul the truth lies within में, जहाँ पर कि आप जाकर के एक्चुअली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैनल के लिंक पे जा सकते हैं और जो भी प्लेलिस्ट में दी हुई डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे बातें करी गई हैं, जैसे कि डिप्रेशन के बारे में बोला गया है वहाँ पर, जैसे कि आपको बताया गया है आपकी डाइट कैसी होनी चाहिए, आपको सोने की कला सिखाई गई है वहाँ पर, कैसे सोना है, रात को क्या करना है, क्या नहीं करना है, साथ ही साथ चेयर पे बैठ के एक्सरसाइजेस कैसे करनी है, पेरेंटिंग के बारे में और कॉन्फिडेंस के बारे में बहुत सारे डिफरेंट टॉपिक्स हैं जो कि प्लेलिस्ट में दिए गए हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं उनको। और अभी जो वरदान है, वरदान के ऊपर चलते हैं। दो सौ पैंतीस दिन के ईश्वर वरदान में परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम बिल्कुल शक्तिशाली बन जाए, हर सिचुएशन में, हर पॉइंट पर हम लाइट हों और शक्ति को यूज़ करें उस सिचुएशन को पार करने के लिए। तो देखें बाबा कहते क्या हैं, विस्तार में चलें। बाबा कहते हैं विस्तार को सार में समाकर, जो विस्तार है उसको सार में समाकर, हम बहुत सारे विस्तार में चले जाते हैं, ये क्यों हुआ, वैसे क्यों हुआ, इसने क्या किया, उसने क्यों नहीं किया, ऐसे को सार में समा लेना। अपनी श्रेष्ठ स्थिति बनाने वाले बाप समान लाइट माइट हाउस भवा, जो विस्तार को सार में समा लेते हैं वो परम पिता परमात्मा जैसी श्रेष्ठ स्थिति बना पाते हैं। उनका मन बुद्धि परमात्मा जैसे स्थिर हो जाता है। वाले बाप समान लाइट माइट हाउस भवा, लाइट परमात्मा तो लाइट है, प्रकाश है, दुनिया को लाइट दिखाने वाले, ज्ञान ही प्रकाश है। परमात्मा ज्ञान दे करके हमें दिशा दिखाते हैं, मार्गदर्शन करते हैं और हमें उससे शक्ति आती है। क्योंकि विजडम जो है वो सिर्फ ये नहीं कि आप बाहर के भौगोलिक विजडम आप ले लें, दुनिया भी विजडम, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स की विजडम है, नहीं, ये विजडम नहीं है। विजडम है आपकी कि आप अपने मन बुद्धि को किसी भी सिचुएशन में कैसे स्थिर कर सकते हैं और उस समय उसको स्थिर रख करके आप निर्णय बना पाएँ जिसमें कि सबका भला हो, सिर्फ आपका नहीं। आजकल लोग जो अपने बुद्धि को स्थिर नहीं कर पाते वो सिर्फ देखते हैं सिचुएशन में मैं कैसे बच जाऊं, बाकी पहाड़ में जाएं, परमात्मा कहते हैं वो नहीं। तो जो वाइज इंसान होता है, विवेकशील इंसान होता है, वो हर सिचुएशन में हर एक को साथ लेकर चलता है। बाकी बात कर्मों की है, हर एक को अपने कर्मों को तो फेस करना ही है। तो हम जितना हो सके हम औरों को नुकसान करे बिना अपने आप को भी बचाएं, औरों को भी बचाएं। तो बाबा कहते हैं विस्तार में, बाप समान लाइट माइट हाउस बनने के लिए कोई भी बात देखते व सुनते हो तो उसके सार को जानकर एक सेकंड में समा देने व परिवर्तन करने का अभ्यास करो। किसी ने कुछ कहा आपके बारे में, आपने उसको या तो विस्तार में ले गए या तो उसको सार बना लिया आपने। अब आपके पास में सेल्फ रिस्पेक्ट होगी, अगर आपके पास में रूहानी ज्ञान होगा कि परमात्मा आपके बारे में क्या सोचते हैं, तो बाकी लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं अहंकार के बिना। अगर आपकी गलती है तो वहाँ पे तो आपको मानना पड़ेगा, लेकिन अगर वो आपके बारे में बुरा सोचते हैं लेकिन आपने वो गलती करी नहीं है, जो कि आपने MEDITATION बैठ करके सोचा उसके बारे में कि हाँ मैंने गलती नहीं करी है, तब जा कर के आप उसके विस्तार में नहीं जाएंगे।
आप क्या करेंगे, आप परमात्मा की जो रिस्पेक्ट है, परमात्मा ने आपको जो रिस्पेक्ट दी है, जो कि हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं, हमारी ट्रू रिस्पेक्ट क्या है, हम पिछले जन्मों में थे क्या, वो रिस्पेक्ट तभी आ पाती जब हम जानते कि हमने भूतकाल में हमने पिछले जन्मों में क्या क्या किया है। तो वो जो रिस्पेक्ट मिलती है हमें, वो जब याद रहती कि वो स्मृति रहती कि मैं किस प्रकार की आत्मा थी और अभी क्या बनना है मुझे, भविष्य में क्या करना है मुझे, तो जाके वो सेल्फ रिस्पेक्ट रहती है। फिर औरों की बातें चुभती नहीं है हमें। तो ये छोटी छोटी बातें होगी। अब जैसे उदाहरण से अभी मेरी जैसे कि पीठ में दर्द हो रहा है, दो तीन दिन से पीठ में दर्द हो, मैं रात को सो नहीं पाता हूँ, तो अब इसमें मैं तो बहुतों को कंप्लेन कर सकता हूँ, हाय हाय कर सकता हूँ, हाय तौबा मचा सकता हूँ, लोगों को कंप्लेन कर सकता हूँ, तुमने अगर ये नहीं बोला होता तो मैं वो नहीं करता, तुमने ऐसे नहीं करने दिया होता तो आज मेरी पीठ ठीक रहती, मेरे को दर्द नहीं होता। परमात्मा कहते हैं ये विस्तार है। सार क्या है? परमात्मा ये शरीर तो आपने दिया है मुझको, ये मेरा शरीर नहीं है, ये पांच तत्वों का शरीर मैंने इस धरती से पाया है। मेरे शरीर में दर्द हो रहा है, मुझे दर्द नहीं हो रहा है। अलग बात हो गई, बहुत ही अलग बात है, बहुत ही शक्तिशाली बात है। लाइट और माइट, लाइट हुई हुई नॉलेज और उससे आई शक्ति। अच्छा, मेरा शरीर नहीं है, मैं शरीर में हूँ, तो परमात्मा आप ही इसका सॉल्यूशन निकालो, इसको ठीक करने का, मुझे तो पता नहीं है। मैं आत्मा शरीर में बैठ करके महसूस कर रही हूँ या कर रहा हूँ इस शरीर की व्याधि को या प्रॉब्लम को। हाँ, फील होता है आत्मा को, लेकिन ये शरीर मेरा नहीं है। अगर ये शरीर मेरा नहीं है तो इसको क्यों बिगाड़ा तुमने, ये क्वेश्चन आ नहीं सकता। तुम्हारी वजह से मेरे शरीर में प्रॉब्लम आई, ये क्वेश्चन आ नहीं सकता। हम किसी को कंप्लेन नहीं कर सकते, किसी को ब्लेम नहीं कर सकते, किसी को बद्दुआ नहीं देंगे। फिर हम बद्दुआ देना भी नेगेटिव हो जाती है। नेगेटिव सोच से आपका शरीर ठीक तो होने वाला नहीं है और बिगड़ने वाला है। तो उसके कारण से हुआ, उसने ऐसे किया इसलिए मेरा आज ये शरीर की हालत है। ये रुक जाता है, ये विस्तार में नहीं जाते हम, तो हमारे अंदर हीलिंग शुरू होती प्रोसेस। फिर बाबा कहते हैं क्यों क्या के विस्तार में नहीं जाओ, क्योंकि किसी भी बात के विस्तार में जाने से समय और शक्ति व्यर्थ जाती है। जो भी हमने बात करी, समय कितने साल लग जाते हैं लोगों को ब्लेम करते करते और शक्ति चली जाती है। क्यों? एक दो दिन वो ठीक होते हैं, फिर थोड़ा सा कुछ हुआ, फिर ब्लेम करना शुरू कर देते हैं, फिर कंप्लेन करना शुरू करते हैं, फिर नेगेटिविटी सोचना शुरू करते हैं, फिर क्यों क्या कैसे कहाँ में जाते हैं, विस्तार में जाते हैं, फिर से वही हालत, दो कदम आगे बढ़े थोड़े ठीक हुए, फिर दस कदम पीछे। फिर बाबा कहते हैं तो विस्तार को समाकर सार में स्थित होने का अभ्यास करो। ये कैसे हो पाएगा? जब आप सारे पॉइंट्स जो हमें परमात्मा पिता ब्रह्मा कुमारी में सिखाते हैं, अलग अलग पॉइंट्स सिखाते हैं, बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं, साक्षी कैसे होना है, हर प्रॉब्लम को कैसे फेस करना है, अपनी एक्सपेक्टेशंस को बिल्कुल सीमित रख देना है इस कलयुग में, तब जाकर के हमें क्यों क्या भी नहीं आता। बहुत सारे पॉइंट्स हैं ऐसे, तो जाकर के हम क्या होते हैं, एक समान रह पाते हैं, लाइट हाउस और माइट हाउस रह पाते हैं। नहीं तो अगर हम भी अगर आएंगे, अस्थिर हो जाएंगे और उत्तेजना में आएंगे, तो औरों को भी हम क्या कर देते हैं, उत्तेजना में ले आते हैं। परमात्मा चाहते हैं हम ये ना कर रहे हैं। इससे अन्य आत्माओं को भी एक सेकंड में सारे ज्ञान का सार अनुभव करा सकेंगे। लेकिन उसके लिए अगर हम खुद ही क्यों, क्या, कैसे में आए, खुद ही अनस्टेबल हुए तो औरों को कैसे स्टेबल करेंगे? तो पहले स्टेबल ज्ञान को पॉइंट्स को यूज़ करना और अपने आप को स्टेबल बनाना, लाइट माइट में रहना परमात्मा की, और फिर औरों को उदाहरण बन करके इसी दिशा में आगे बढ़ाना, यह है सच्ची सेवा। तो ये आज का वरदान। अगर आपके पास में कोई कमेंट है ज़रूर लिखेगा। अगर आपके कोई एक्सपीरियंसेस हैं उनको भी आप शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में डाल करके। आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें। ओम शांति।